हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rupam beauty parlour में। तो चलिए आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं Feather Hair cut. तो इसको कैसे करते हैं, तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जिन लोगों को ज़रूरत हो, आप लोग के जानकारी में हो, उन लोग के साथ शेयर करिए। और जैसे हमारी तो हर वीडियो, हर Cutting, मतलब जो भी वीडियो हम आप लोग के साथ शेयर करते हैं बहुत इजी तरीके से बताते हैं, ये भी बहुत एकदम आसान इजी तरीके से बताएंगे। और चलिए तो देखते हैं फिर वीडियो को Cutting kaise karte हैं। तो सबसे पहले हमने जो है बालों को गीला कर लिया है, अब उसे हम सुलझा रहे हैं। तो इस तरीके से, और जो हमारी कस्टमर होगी उनको दिखा देना है कि उनको लेंथ कितनी छोटी करनी है, तो इनको ज़्यादा छोटा नहीं करना है। तो इस तरीके से देखिए इनको दिखा के, और जो है नीचे के जो जितने बेकार बाल हैं उसको कट करके निकाल देना है। नीचे के जो बाल होंगे उसे सीधे एकदम स्ट्रेट ही कट करना है। कोई भी Cutting करने से पहले हम जो है बालों को सुलझा के नीचे से स्ट्रेट कट कर देते हैं, जो बेकार बाल होते हैं वो निकल जाते हैं। और इस तरीके से देखिए फिर हम सामने आए हैं। इस कट में आपको कस्टमर के सामने ही खड़ा होना है, इस तरीके से आपको कट करना है। तो सबसे अब देखिए हम जो है सामने आए हैं और दोनों साइड से बराबर बराबर बाल को ले लिए हैं। ये हमारी गाइडलाइन है। तो इस तरीके से देखिए जैसे कि हम आपको वीडियो में दिख रहा है, दोनों साइड से बराबर बाल लिए हैं और इसको जो है चिन से थोड़ा सा बड़ा हम कट किए हैं। तो कितना छोटा बड़ा करना है आप क्लाइंट से पूछ के ही करेंगे, ऐसे नहीं करेंगे उनको कितना छोटा बड़ा चाहिए। और इस तरीके से देखिए जो है फिर जो हमारी गाइडलाइन है उसे मिलाते हुए थोड़े थोड़े बाल हम सामने ले आएंगे और गाइडलाइन से मिलाते हुए थोड़ा सा तिरछा कट हमें दे देना है इस तरीके से देखिए। और जो हमारा नोज एरिया है वहाँ पे हमें ले आना है इस तरीके से देखिए, और तिरछा कट देना है। तो जैसे जैसे बाल हमारे जो है जैसे जैसे हम बाल को लेके कट करते जाएंगे हमारे बाल वैसे वैसे ये बड़े होते जाते हैं। पहला कट जो होता है वो छोटा होता है, फिर उससे बड़ा होता है, उससे बड़ा होता है। तो इस तरीके से जो है ये Cutting होती है। तो इस तरीके से देखिए फिर जो हमारी गाइडलाइन है उसे मिलाते हुए तिरछा कट कर देना है। बाल को आप बहुत कम कम ही लीजिए, अगर कम कम लेके हम कट करते हैं तो Cutting हमारी बहुत अच्छी और परफेक्ट आती है। फिर बाद में अलग से हमें शेप देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और जो हमारी कस्टमर होगी उनके सिर के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि जैसे जैसे हम कॉम करते हैं तो उनके सिर इधर उधर हिलते रहते हैं, तो उससे भी कटिंग जो है गलत हो जाती है। तो इसलिए जब हम कॉम करेंगे उसके बाद फिर एक बार हमें फिर सिर को सीधा कर लेना है और एकदम सीधे सामने ले आके इस तरीके से देखिए तिरछा कट ऐसे कर देना है। तो एक साइड के हमारे जो है बाल कट चुके हैं। अब इसे हम एकदम सारे बाल को इकट्ठा लेंगे और एक बार चेक करेंगे। देखिए सिर को हम बार बार सीधा कर रहे हैं, तो इस चीज़ का जो है ध्यान देना है, क्योंकि जैसे जैसे हम कॉम करते हैं तो सिर हिलते रहते हैं, तो उस पर हमें ध्यान देना है जिससे कि हमारी कटिंग जो है एकदम अच्छे से परफेक्ट आए। ठीक उसी तरीके से हमें दूसरे साइड भी करना है। जो हमारी गाइडलाइन है उसे हम लेंगे और थोड़े से बाल और लेंगे और इस तरीके से देखिए गाइडलाइन को मिलाते हुए देखिए तिरछा कट है इस तरीके से कर देंगे। थोड़े थोड़े बाल को हमें लेना है, थोड़े थोड़े बाल लेते हुए कट करेंगे।
तो इस तरीके से देखिए दोनों साइड के बाल कट हो चुके हैं और दोनों साइड में हम मिलाएंगे कि हमारे बाल एक बराबर हैं कि नहीं। तो देखिए एक दोनों साइड के एक बराबर हैं और पीछे फिर हम बाल को ले आएंगे। तो इस तरीके से देखिए इसमें अलग से शेप देने की ज़रूरत नहीं दिख रही है। वैसे कटिंग होने के बाद फिर भी जो है एक बार चेक कर लेना है कि कोई बाल छोटा बड़ा नहीं है। तो वैसे इसमें जो है ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। तो देखिए अगर हम सही तरीके से कट करते हैं तो उसमें हमें ज़्यादा शेप देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, अपने आप वो शेप बन जाते हैं। तो इस तरीके जैसे आप लोग को देखिए जो लुक आना चाहिए था वो लुक आया है। तो इसमें हम अलग जो है अलग से कट नहीं देंगे, कोई शेप नहीं बनाएंगे क्योंकि शेप ये बना हुआ है। तो ये कटिंग बहुत ही अच्छी होती है क्योंकि Cutting के साथ ही इसमें जो है अच्छे से शेप आ जाते हैं, तो अलग से देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वैसे फिर भी Cutting होने के बाद एक बार दो बार आपको चेक करना है। तो इस तरीके से देखिए हम चेक किए हैं, हमें कुछ नहीं दिख रहा है, अलग से हम कट नहीं दिए हैं। और फिर इनको फ्लिक्स भी चाहिए था और जैसे थोड़ा सा ज़्यादा वाला देखिए इसमें हम यहाँ इनके जो फ्लिक्स कट कर रहे हैं थोड़े से ज़्यादा बाल लिए हैं क्योंकि इनको जो है एक साइड का चाहिए था। तो इस तरीके से देखिए हमने साम जो है सामने हम ले आएंगे और जो चिन एरिया है वहाँ पे अपने फिंगर को रखेंगे और उसे थोड़ा सा हम नीचे और कट करेंगे, मतलब एक दो इंच हमें बड़ा ही कट करना है। और फिर एक साइड ले जाके जिस साइड इनको करना है कस्टमर से पूछ लेना कि आपको किस साइड करना है, उस साइड इस तरीके से ले जाके फिर आपको एक बार तिरछा कट दे देना है। और फिर थोड़े से बाल जैसे तिरछी मांग जहाँ से निकालती हैं वहाँ से तिरछी मांग निकाल के और जो कट किए हैं थोड़े से बाल इधर भी दोनों साइड करेंगे, एक साइड का ज़्यादा होगा एक साइड थोड़ा कम होगा, तो उससे मिलाते हुए फिर हम थोड़े से बाल और एक्स्ट्रा लेंगे और इस तरीके से मिला के कट कर देंगे, जिससे कि हमारी कटिंग जो है मिक्स हो जाए, अलग से ना दिखे। उसी तरीके से इधर भी करेंगे, दोनों साइड कर लेना है। और फिर दोनों साइड मिला के देखेंगे बराबर है कि नहीं है। तो अगर छोटा बड़ा है तो फिर उसे हम ठीक करेंगे। तो इस साइड थोड़ा सा बड़ा भी दिख रहा है, बहुत ज़रा सा, तो उसे कट करके निकाल देना है।
तो ये इनका फाइनल लुक है, Cutting हो चुकी है।